तो जय हैं सलाम नमस्ते कैसे आप लोग उमीद कर रहा होंगे कि सब ठीक होंगे फिर आपका भाई आपको दोस्त हाजी राजिक नए बुलोक के साथ तो चलिए आज मैं बुलोकिंग करने निकला हूँ तो यह देखिए हमारे यहाँ आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमारी यहां जैसे कि दबलिंग का काम किस तरह चल रहा है और एक्टी फ्रिक्सन का वीडियो तो कला आप लोगों को मिला था और आगे चलते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे हाँ पानी बरस उठा था तो जो डबलिंग का काम चल रहा था उसको अवरोध हो गया था और में तो थोड़ा दस गई थी नीचे जिसके कारण डबलिंग का काम रोग दिया गया है और जिसी भी से आगे देखिए मैं लेकर चल रहा हूं जिसी भी चल रही है और जो इस मिट्टि को पुरा समतल कल रही है कि और मिट्टिस को पर डाल जा रहा है कि इसमें मजबूत ही आए और चलिए चलते हैं और रही एटिफेकेशन की बात तो आप देख सकते हैं आगे चलते हैं और आपको बताते हैं कैसे जिसी भी चल रही है हो सके जाने मुझको और रोध हो क्योंकि मैं आगे अब देख सकते हैं कि जिसी भी चल रही है और मिट्टि को संतल कर रही है और मुझे लग रहा है कि ट्रेलवे ट्रेक के दोरा जाना पड़ेगा क्योंकि आगे रास्ता और रोध है यह बहुत खत्रा वाला काम है क्योंकि तुछे क्रोसिंग बंध है और में इस तरह देखिए अपने करके आपने के यू Transportation को देखा हुआ कि सबके पास कार रहती हैं जोकि मैं अकलॉता एक लुत्यूबर इसके पास रैकल है और उससे बडूकिंग कर रहा हूं मैं तो अगे सींटल हुआ है तो यह ट्रेन आरही है चपना जल्दी हो सक gü nay निकल जाओं यहां से क्योंकि दोनों इस तरह स्टार लगा हुआ है और किरियन कहीं सी आई तो बहुत बड़ी प्राब्लम हो जाएगी मुझे यह देखिए हमारे यहां मिट्टिकल लेवल को सही किया जा रहा है और मुझको नहीं लग रहा है कि आगी रास्ता सही है तो इस पार जाना पड़ेगा और तार लगा हुआ है तो चलते हैं और आपने देखा कि पीछे जिसी भी चल रही है और मिट्टिकल पूरा संथल कर रही है आप नीचे देख सकते हैं तलाव था बहुत बड़ा और इस तरह हमारे यहां डवलिंग का काम चल रहा है आगे अपने देखा कि जिसी भी मिट्टिकल पूरा बराबर कर रही है क्योंकि बीज-बीज में पानी बरसरा है बहुत तेज जिसकर मिट्टिक युली हो जारी है और आपने कल देखा था कि एक्टिफेकरशन को हमारे यहां देखिए कर दिया गया है वायरिंग का काम और हो सके इसमें बीज-बीज में जो ट्रांसफार्मर बैठाया जाता है आपने कभी कि देखा होगा अगर आप रेल यात रखी होंगे तो वही बाकी रह गया है और पिर लोकोमेक्टिव हो सके वेब 7 वेब 5 यह सब एक्टिफेकरशन वाले रेले एंजन चले है यहां पर और मुझे जहां तक लग रहा है कि आगे फिर कुछ औरोध है रास्ता क्योंकि अंडर्गराउंड पुल है जो तलाव से तलाव पानी जो जाता है हमारे यहां बन रहा है और हो सके मुझे कुछ दिक्कत हो लेकिन देखिए जर के आगे जीत है चलते हैं और इतना खतरनाक ब्ल कि मैंने सोचा क्यों न वीडियो बनाई जाए और अपने दर्सकों को दिखाया जाए क्योंकि एक योट्यूबर का काम होता है यह सब करना और आप देख सकते हैं यह देखिए एक हमारे हां जर ग्राउंड पुल बन रहा है जो नीचे से पानी आपानी आपानी तो चलते है अगे और आप देख सकते हैं कि वार्साथ गुजा से काम को रोका नहीं गया है क्योंकि जिसी भी लगए ही तो से रोकना नहीं कहेंगे अगर बिल्कुल ठप होता तो से रोका जा ना कह सकता था हुआ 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 है कि डबलिंग के काम पर विशेश इसलिए नहीं ध्यान दिया जा रहा था योकि बीज-बीज में बहुत तगड़ा बरसात हो रहा था जिसके कारण काम को रोक दिया गया था और आज भी देखिए मौसम कुछ खराबी लग रहा है मुझे जहां तक लग रहा आसार है पानी बरसने का तो चलते हैं और तो आपने देखा कि हमारे यहां जो डबलिंग का काम है किस चल रहा है और एक्टिफिकेसन का काम को आधा कर लिया गया है कुछ ही बागी है तो बहुत जल्द इसको भी पूरा कर लिया जाएगा और मैं आपको जल्द जल्द को नहीं वीडियो तो जहां तको कर चैनल पर नए है चैनल सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर देना सेर कर देना कमेंट कर देना फिर मिलते किसे अच्छी वीडियो है तो हस्तरी है मुस्राते रहिए अपना ख्याल रखिए अपना परिवार ख्याल रखिए जैहें एंड गोड़ प लाइ